Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So dear students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं BSc 3rd year botany 3rd paper soil science environmental pollution and conservation. इसमें आपके टाइमिंग टोटल थ्री आवर्स हैं और मैक्सिमम मार्क्स आपके फिफ्टी हैं। सो चलिए सबसे पहले नोट डिस्कस करते हैं। मीन्स नोट आपके क्या है, जैसे कि आपके botany first and botany second paper में डिस्कस किए थे उसी तरह सेम आपके botany 3rd paper में है। सो यहाँ पे दिया गया है attempt five question in all selecting two question from each section A and B each. Means यहाँ पे कुल पाँच प्रश्नों में से आपको खंड अ तथा ब में से सिर्फ आपको दो सिलेक्ट करके उसके आंसर देने हैं। Question number one is compulsory, means जो आपका क्वेश्चन फर्स्ट है वो कंपल्सरी है, उसमें से आपको सभी प्रश्नों को करना अनिवार्य है। All question carry equal marks, means यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन हैं वो सब एक समान मार्क्स को अंक मिलेंगे उसमें से। सो, चलिए नोट यहाँ पे अब same as well as Hindi में दिया गया है, जैसे कि आपको ऊपर दिया गया है। कुल पाँच प्रश्नों के उत्तर दीजिए, खंड अ तथा ब में से प्रत्येक दो दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न संख्या एक अनिवार्य है, सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। तो इस तरह से सबसे पहले आप नोट को पढ़ेंगे, उसके बाद से कंसंट्रेट करके आप क्वेश्चन को पढ़ेंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन है explain in brief and five of the following, means निम्नलिखित में से किन्हीं पांच का संक्षिप्त वर्णन कीजिए दीजिए। फर्स्ट है इंडेंजर्ड फ्लोरा, मीन्स लुप्त प्राय वनस्पति। यहाँ पे आपको ब्रीफली आंसर देना है इंडेंजर्ड फ्लोरा क्या होता है। Now B green house gases, green house gases क्या होता है। बायोएथिक्स, डी है बीओडी, ई है sand and silt and F है रिन्यूएबल रिसोर्सेज। यहाँ पे हो गया क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो कि कंपलसरी था, और यहाँ पे आपको सिक्स में से ओनली फाइव क्वेश्चन करने थे जो कि आपका ए बी सी डी करके दिया गया है। अब सेकेंड जो है हम सेक्शन ए देखेंगे। सेक्शन ए में क्या है, आपको यहाँ पे फाइव क्वेश्चन दिए हैं बट इसमें टोटल आपको ओनली टू क्वेश्चन करने हैं। अब चलिए इसको हम देखते हैं। सेक्शन ए है खंड अ, write an essay on major Indian bio biomes. यहाँ पे आपको प्रमुख भारतीय बायोम पर एक निबंध लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you mean by biological conservation, describe in situ and ex situ strategies of conservation. यहाँ पे ये हो गए सेक्शन ए के आपके दो क्वेश्चन। अब नेक्स्ट हम टू क्वेश्चन देखते हैं। सो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है what do you mean by rocks and minerals, describe different essential minerals of the earth crust. Means चट्टानों और खनिजों से आप क्या समझते हैं, भूपर्पटी के विभिन्न आवश्यक खनिजों का वर्णन कीजिए। सो ये हो गए question number fourth. Now next है question fifth, what is air pollution, what are major effect of air pollution on organism and ecosystem. Means वायु प्रदूषण क्या है, जीव और पारिस्थितिकी तंत्र पर वायु प्रदूषण के प्रमुख प्रभाव क्या हैं। सो ये हो गए सेक्शन ए जिसमें से ओनली आपको टू क्वेश्चन करने थे, टोटल आपके फोर क्वेश्चन थे। नाउ नेक्स्ट हम सेक्शन बी में डिस्कस करने वाले हैं। सेक्शन बी में भी आपको सेम ऐसे करने थे, इसमें से सिर्फ आपको टू क्वेश्चन करने हैं जिसमें आपको ए बी करके दिए गए हैं। सो फर्स्ट है six, write short notes on the following, means निम्नलिखित पर संक्षिप्त नोट लिखें। ए है सॉइल माइक्रो ऑर्गेनिज्म, मीन्स मृदा सूक्ष्मजीवी, आपको यहाँ पे डिफाइन करना, शॉर्ट नोट्स लिखना है।
इसी में सेम बी है थ्रेट्स टू बायोडाइवर्सिटी मीन्स जैव विविधता पर खतरे, आपको इसके बारे में यहाँ पे शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। क्वेश्चन सेवन है write short notes on the following means निम्नलिखित पर संक्षिप्त नोट लिखें। अब सेवन में भी सेम जैसे सिक्स में है ए बी करके, वैसे इसमें भी ए बी करके क्वेश्चन है। चलिए इसे देखते हैं। सो सेवन्थ का क्वेश्चन ये है चिपको मूवमेंट मीन्स चिपको मूवमेंट क्या होता है, कब कब ये मनाया गया था और इसमें क्या हो, हुआ था। सो, उसके बाद से बी है आईयूसीएन रेड लिस्ट कैटेगरी, आपको यहाँ पे आईयूसीएन रेड लिस्ट श्रेणी के बारे में बताना है। इसके बाद से क्वेश्चन एट है एक्सप्लेन ब्रीफली मीन्स संक्षिप्त में वर्णन दें। फर्स्ट है इकोलॉजी एंड इकोनॉमी, यहाँ पे डिफाइन करना है what is ecology V S economy, इसमें आपको संक्षिप्त में वर्णन करना है। बी है डिप्लेशन ऑफ ओजोन लेयर, यहाँ पे ओजोन परत का ह्रास बताना है, ह्रास, ठीक है, आपको डिप्लेशन ऑफ ओजोन लेयर के बारे में यहाँ पे डिस्कस करना है। क्वेश्चन नाइन है write short notes on means संक्षिप्त नोट लिखो, मीन्स यहाँ पे आपको जो भी ए और बी दिए हैं यहाँ पे शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। फर्स्ट है ये है पेस्टिसाइड्स पॉल्यूशन मीन्स कीटनाशक प्रदूषण के बारे में लिखना है। बी है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, यहाँ पे ये हो गए आपके botany third paper, botany, botany third paper हो गया आपके soil science, environmental pollution and conservation. So thank you and have a nice day.